हेलो दोस्तों, स्वागत है मेरे YouTube channel electrical hub में। दोस्तों यहाँ पे देख सकते हैं मेरे पास यहाँ पे एक पीएफसी पावर सप्लाई है। मैंने कल एक वीडियो बनाई थी, वहाँ पे स्कीमेटिक डायग्राम से समझाया था कि किस तरीके से हमारी पीएफसी पावर सप्लाई वर्क करती है, जो कि हमारी एलसीडी में देखी जाती है, चाहे वो सोनी का हो, एलजी का हो, पैनासोनिक का हो, फिलिप्स का हो, जो भी एलसीडी होती थी वहाँ पे हमें पीएफसी पावर सप्लाई दी जाती है। पीएफसी पावर सप्लाई की खास बात क्या होती है कि उसमें आपको जो ट्रांसफार्मर टाइप के दिखते हैं ये आपको यहाँ पे तीन देखने को मिलेंगे और थोड़ा सा हैवी भी होती है ये। यहाँ पे देख सकते हैं कंपोनेंट काफ़ी बड़े-बड़े लगे होंगे, कई हीट सिंक लगे होंगे और कई यहाँ पे छोटी-छोटी आपको आईसियाँ भी देखने को मिलेंगी। यहाँ पे ये देख सकते हैं ये है। तो अब मैं इसमें ऑन बोर्ड तो नहीं करूँगा, यहाँ पे एक बोर्ड में सर्किट बताऊंगा कैसे कैसे यहाँ पे ये जाता है, इसमें भी मैं आपको दिखाऊंगा। कल मैंने जो वीडियो बनाई थी अगर आपने नहीं देखी होगी तो उसे देख लेना, यहाँ पे मैंने पूरा स्कीमेटिक डायग्राम समझाया था। ऐसे तो आपको समझ में नहीं आएगा किस तरीके से हमारी पीएफसी पावर सप्लाई काम करती है, लेकिन ये मैंने शुरू से ही ड्रॉ किया हुआ है पिछले वाली वीडियो में। उस वीडियो का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन पे दे दूंगा, वहां से जाकर के उस वीडियो को आप वॉच कर लेना तो काफ़ी अच्छे से समझ में आ जाएगा। जैसे कि मैंने कहा था कि 60-70% आपको पीएफसी पावर सप्लाई यहाँ पे कंप्लीट कवर हो जाएगी। तो यहाँ पे देखते हैं स्टार्टिंग से मैंने बनाया हुआ था किस तरीके से हमारा काम करता है। जैसे हमारे लाइन है इन, यहाँ पे हमारा जो स्टैंड बाई वोल्टेज बनता है, चाहे 5 वोल्ट बने या 3.3 वोल्ट बने, और ये सेक्शन हमारा पीएफसी का सेक्शन ये है, ये हमारा स्टैंड बाई का सेक्शन है, और ये मेरा आउटपुट में जो भी हमारे 12 वोल्ट 24 वोल्ट जनरेट होते हैं वो है। तो इसको मैं रख देता हूँ साइड में, और यहाँ पे मैं ट्रैक करके आपको बताऊंगा कि जैसे जैसे मैंने उस स्कीमेटिक डायग्राम में बताया था वैसा हमारा है या नहीं है। उसके बाद मैं ऑन बोर्ड भी बताऊंगा, पावर देने के बाद भी बताऊंगा कि ये वर्क कैसे करता है। तो मैं पहले यहाँ पर आ जाता हूँ, उससे पहले मैं यहाँ पर आपको दिखा देता हूँ कुछ चीज़ें। जैसे कि हमारा एसी का पॉइंट यहाँ पे है, ये देख सकते हैं एसी का पॉइंट यहाँ पे है, और जो ब्रिज लगा हुआ है वो मेरा यहाँ पर को है, देख सकते हैं ये मेरा पॉजिटिव है। और जो पीएफसी कॉइल मैंने जैसे कहा था वो ये मेरी ये रही पीएफसी कॉइल यहाँ पे देखने को मिलती है। और जो 12 और 24 वोल्ट का ट्रांसफार्मर है वो ये है, और 5 वोल्ट जो मेरा स्टैंड बाई बनता है वो मेरा यहाँ पर है। इस ट्रांसफार्मर को स्विच कराने के लिए यहाँ पे देख सकते हैं, इसकी स्विचिंग के लिए यहाँ पे लगा रखा है ये। और बाकी यहाँ पे देखते हैं इसमें से एक डायोड है हमारा, और एक यहाँ पे इसको स्विचिंग कराने के लिए है। यहाँ पे देखते हैं मॉसफेट है, एक डायोड है, एक हमारा स्विचिंग कराने के लिए मॉसफेट दे रखा है इसके लिए। और यहाँ पे आप देख सकते हैं तीन कपलर दे रखे हैं, एक, ये दो और ये तीन। तो इसके पीछे से हम समझते हैं अच्छे तरीके से। तो मैं आपको बता दूं, एसी लाइन हमारी यहाँ से इन होती है, यहाँ पे दे देते हैं, यहाँ पे दे रखा है एसी का पॉइंट, यहाँ से हमारी एसी लाइन इन होती है। उसके बाद यहाँ से इन होती है और हमारे बाकी यहाँ पे सब प्रोटेक्शन लगे हुए हैं, सीधा यहाँ पर आती है ये एसी लाइन हमारा, सीधा कहाँ पर आएगी हमारी, यहाँ पर आएगी। जहाँ जहाँ पर मीटर में चेक हो सकता है, मैं उतनी कोशिश करूँगा यहाँ पर बताने की। तो कंटिन्यूटी मैंने रख दिया है क्योंकि एसी लाइन हमारा डायरेक्ट ब्रिज पर आता है, तो यहाँ पर आपको बीप करता हुआ दिखाएगा, देखते हैं, यानी ये वाली पिन मेरी यहाँ पर आ रही है ब्रिज पर, और जो ये वाली पिन है वो यहाँ पर आएगी ब्रिज पर। यहाँ पे देखते हैं तो एसी हमारा यहाँ पर आना चाहिए। यहाँ पर मैं आगे से भी दिखा देता हूँ, ये ये जो ब्रिज है यहाँ पे, ये इसके सेंटर पिनों पे एसी आना चाहिए। यहाँ से हमने एसी दिया और ये सब हमारा गया, ये सब प्रोटेक्शन लगे हुए हैं और एसी हमारा यहाँ पर आना चाहिए। तो एसी यहाँ पर आने के बाद क्या होगा, एसी यहाँ पर आने के बाद यहाँ से हमारा जस्ट क्या बनेगा, डीसी। यहाँ पे देखते हैं पॉजिटिव भी दे रखा है कि ये पिन हमारा पॉजिटिव है करके भी बता रखा है, तो यहाँ पे हमारा बन जाएगा पॉजिटिव, ये बन जाएगा हमारा निगेटिव। तो मैंने क्या बताया था जैसे कि वीडियो में, पॉजिटिव हमारा सीधे कहाँ चले जाता है, कैपेसिटर पे, क्योंकि यहाँ पे जो एसी से डीसी बनेगा प्योर डीसी नहीं बनेगा। तो इसको प्योर बनाने के लिए यहाँ से देखते हैं, ये आया, यहाँ से ये हमारा लगा के यहाँ पे हमारे कैपेसिटर लगे हुए हैं, ये ग्राउंड में सीधे कैपेसिटर लगे हैं, ये ये ग्राउंड पे ये आया और यहाँ से आया ये, यहाँ से एक डायोड मार के यहाँ पे देख सकते हैं, ये ये डायोड मारो या जंपर मारो यहाँ से, क्योंकि हर एक कंपनी अलग अलग डिजाइन करती है, लेकिन जो मेन फंडा रहता है वो यही है, हमको पॉजिटिव यहाँ लेके आना है। तो पॉजिटिव यहाँ से यहाँ आया और निगेटिव यहाँ आया, तो ये दोनों क्या है, ये दोनों कैपेसिटर हैं, ये एक कैपेसिटर ये है, एक कैपेसिटर ये है। इसका जो हमारा यहाँ पर देख सकते हैं ये पॉजिटिव है वो इसके पॉजिटिव के साथ जुड़ा है, इसका जो निगेटिव है वो यहाँ से आकर के इसके निगेटिव के साथ जुड़ा है, यानी मेरे दो लगा रखे हैं कैपेसिटर। तो यहाँ पे ये देखते हैं, तो यहाँ पे हमारा क्या बनेगा, ये एरिया पे ये देख सकते हैं, ये वाला एरिया क्या है मेरा पॉजिटिव है, ये एरिया पॉजिटिव है, ये एरिया निगेटिव है। तो यहाँ पे हमको 300 से 350 वोल्टेज मिलेंगे। फिर मैंने क्या कहा था कि जो हमारा ब्रिज के बाद कैपेसिटर लगता है, फिर क्या बोला था कि मैंने यहाँ पे डायोड लगता है, सॉरी डायोड बोल रहा हूँ, ये सीधे कहाँ जाता है हमारा जो छोटा वाला ट्रांसफार्मर है वो हमारा फर्स्ट सेक्शन कौन सा है, स्टैंड बाई का सेक्शन, ये वाला हमारा क्या है स्टैंड बाई का सेक्शन है, इसमें जाएगा। तो ध्यान रखना मेरा ये इस तरफ आएगा।
कैसे आएगा उसको देखना। पॉजिटिव मैंने कहा था सीधे ट्रांसफार्मर की एक कॉइल पर जाती है, तो ट्रांसफार्मर की चार कॉइलें होती हैं एक साइड, दो होती हैं एक साइड। तो मेरी एक ये, एक ये, ये मेरी क्या हो गई, एक हो गई, एक ये, एक ये, जो जिसमें कि हमारी स्विचिंग शुरू होगी। और एक ये, एक ये, ये दोनों क्या हो गई मेरी ऑक्सिलरी हो गई। और एक ये, एक ये, ये दोनों क्या हो गई मेरी आउटपुट हो गई है। इन दोनों में स्विचिंग होती है। ऑक्सिलरी हमारी इसको क्या देती है, पावर सप्लाई देती है रेगुलर। और आउटपुट क्या करता है, हमें जो भी स्टैंड बाई वोल्टेज चाहिए होता है वो देता है। तो इसमें देखते हैं हम पॉजिटिव डायरेक्ट आ रहा है या नहीं आ रहा है। पॉजिटिव मेरा ये वाला था, क्योंकि ये देखते हैं पॉजिटिव यहाँ से आया, यहाँ से आया, ये यहाँ से मेरा एक फ्यूज लगा हुआ है, यहाँ पे आया पॉजिटिव, और यहाँ से मेरा आया ये, यहाँ से आया, यहाँ से ये। तो इस पिन पर देख सकते हैं मेरा ये पॉजिटिव आ चुका है, नीचे एक रेजिस्टेंस लगी है, ऊपर मैंने जंपर मार रखा है इसमें, तो यहाँ पे मेरा पॉजिटिव आ गया इस पिन पर। अब इस पिन पर हमको निगेटिव चाहिए था, यहाँ पे देखते हैं इस पिन पर हमको क्या चाहिए, निगेटिव चाहिए। तो यहाँ पर निगेटिव कैसे आएगा, जब यहाँ से स्विचिंग होगी। तो ये आईसी है हमारी इनबिल्ट स्विचिंग आईसी, और इसमें ड्राइविंग, इसको ड्राइव करने के लिए भी आईसी लगी हुई है। तो इसमें क्या है, यहाँ पे देखते हैं जो ये पिन है ये हमारा क्या है, यहाँ पे निगेटिव है। यहाँ पे देखते हैं एक मिनट, ये यहाँ पे ये पिन क्या है हमारा, ये यहाँ से आया। अभी निगेटिव को हम ट्रेस करते हैं, कौन सा था मेरा निगेटिव, निगेटिव है मेरा, ये देख सकते हैं ये मेरा निगेटिव था। यहाँ से ये पूरा ट्रैक है, ये जो चौड़ा पत्ता है ये पूरा निगेटिव एरिया है, ये मेरा सारा क्या है, निगेटिव एरिया है। तो ये देखते हैं ये मेरा निगेटिव आ गया है, यहाँ पर निगेटिव आ चुका है, निगेटिव इसको मिल चुका है। और क्या मिलना चाहिए इसको, स्टार्टअप वोल्टेज भी मिलना चाहिए। इसको क्या मिलता है, स्टार्टअप वोल्टेज, ताकि इसको क्या कर सकते हैं हम, स्टार्ट कर सकते हैं स्टार्टअप वोल्टेज के थ्रू। तो स्टार्टअप वोल्टेज इसको कहाँ से मिलेगा, अभी हम उसको भी यहाँ पे देखते हैं। तो मेरा यहाँ से मेरा इधर आया पॉजिटिव, और यहाँ से आके यहाँ तक ये आ चुका है, यहाँ पे ये देख सकते हैं। तो यहाँ पे क्या कर रखा है, इसके अंदर एक सेल्फ स्टार्टअप बना रखा है। तो यहाँ पे इसकी पिने में बता दूं, यहाँ पे क्या होता होता था, जो ये मेरी ऑक्सिलरी कॉइल थी, यहाँ पे देखते हैं ऑक्सिलरी बैंडिंग थी, इसका एक पॉइंट हमारा <clears throat> निगेटिव होता है, यहाँ पे देख सकते हैं इसका एक पॉइंट मेरा ये निगेटिव है, ये वाला पॉइंट मेरा निगेटिव है, ये देख सकते हैं ये मेरे चौड़े वाले एरिया के साथ ही लगा हुआ है। ये पॉइंट मेरा पॉजिटिव है, वो यहाँ से यहाँ आएगा पॉजिटिव। यहाँ से देख सकते हैं यहाँ पे मेरा एक रेजिस्टेंस लगी हुई है, यहाँ से यहाँ पे क्या लगा हुआ है, मेरा डायोड लगा हुआ है। यहाँ से यहाँ डायोड लगा और इसको कैपेसिटर ये फिल्टर कर रहा है, और ये पॉजिटिव मेरा क्या बन गया इसको चलाने के लिए, इसका वीसीसी पॉइंट बन गया ये। और उसके बाद होता है हमारा एक फीडबैक पॉइंट। तो फीडबैक पॉइंट देख सकते हैं यहाँ पे मेरा एक वो है ऑप्टोकपलर है, ये पहला वाला ऑप्टोकपलर यहाँ पे ये देख सकते हैं, ये मेरा ऑप्टोकपलर है। तो ऑप्टोकपलर की क्या थी, एक लैग हमारी ग्राउंड थी, जैसे कि यहाँ पे देख सकते हैं ऑप्टोकपलर की क्या है, एक लैग मेरी ग्राउंड है। तो मैं थोड़ा यहाँ पे का एरिया को जूम कर लेता हूँ ताकि ये सही से दिखे। ये तो ऑप्टोकपलर की क्या होती है, एक लैग हमारी ग्राउंड होती है जो कि ये ग्राउंड है, और ये दूसरी लैग में क्या है, यहाँ से एक रेजिस्टेंस पड़ी इधर, और इधर से ये देख सकते हैं ट्रैक गया इसमें इस वाली पिन पे। तो ये क्या है, मेरा फीडबैक पिन हो गई। देख सकते हैं ग्राउंड मेरा ये पिन नहीं, यहाँ से आया ग्राउंड मेरा यहाँ की पिन है, ये ये ग्राउंड है, यहाँ पे ये मेरा वीसीसी है, ये दोनों मेरी ड्रेन है, और ये मेरा फीडबैक है। यहाँ पे ये देख सकते हैं। बाकी मैंने कहा था कि कैपेसिटर डायोड लग करके ग्राउंड करे जाते हैं। तो जैसे ये पिन आई मेरी, यहाँ से एक डायोड मार दिया, यहाँ पे, यहाँ से एक, एक और मार दिया, यहाँ पे देख लेते हैं रेजिस्टेंस मार दी ये ग्राउंड के साथ, ये डायोड कर दिया ग्राउंड के साथ, जैसे कि मैंने कल वीडियो में बताया हुआ था। तो अब क्या होगा, यहाँ पे पॉजिटिव आया इस पिन पे, ग्राउंड ये रहा और इस ड्रेन पॉइंट ये रहा, सोर्स हमें ग्राउंड इसको मिल चुका है, और ये स्विचिंग करेगा तो इन दोनों में स्विचिंग होगी, हमारा ऑक्सिलरी कॉइल भी हमारी वर्क कर रही है, आउटपुट पर हमारा क्या होगा, वोल्टेज जनरेट हो जाएगा। आउटपुट पर जो भी वोल्टेज होगा वो जनरेट हमारा होना शुरू हो जाएगा। तो ये है, देख सकते हैं ये मेरा कैपेसिटर लगा हुआ है यहाँ पे, और ये मेरा एसी है, यहाँ से यहाँ ये मेरा डायोड लगा हुआ है, बीच वाला सेंटर एसी ये पॉजिटिव आया यहाँ, ये देख सकते हैं फाइव वोल्ट मेरा यहाँ पे स्टैंड बाई आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा। अब क्या होता है कि फाइव वोल्ट मेरा स्टैंड बाई बन चुका है। अब हमको इस सप्लाई को और पीएफसी को, इस पीएफसी को हमने ऑन करना होता है। यहाँ पे मैं थोड़ा जूम आउट कर लूँ, ये इस पीएफसी को भी ऑन करना होता है हमने, बाकी इसको भी ऑन करना होता है यहाँ पे जो बारह से चौबीस वोल्ट जनरेट करती है। तो ये कैसे ऑन होता है उसको भी समझना। अब यहाँ पे एक पावर ऑन का यहाँ पे लिखा हुआ है, ये पावर ऑन लिखा हुआ है, आपको दिख तो नहीं रहा होगा यहाँ पे, खैर पावर ऑन लिखा हुआ है। तो जैसे ही ये मेन बोर्ड में जाता है वहाँ से हम पावर ऑन करते हैं तो यहाँ पे सिग्नल आता है साढ़े तीन, थ्री पॉइंट थ्री या फाइव वोल्ट आएगा, वो यहाँ से यहाँ आएगा। और यहाँ पे एक और हमारा ऑप्टोकपलर दिया हुआ है, यहाँ पे देते हैं इस एक और ऑप्टोकपलर हमारा यहाँ पे दिया हुआ है। यहाँ पे एक ट्रांजिस्टर भी दिया हुआ है, इसको ड्राइव करने के लिए ट्रांजिस्टर की एक पिन यहाँ पे देख सकते हैं ग्राउंड है। इसको भी मैं जूम करके थोड़ा समझाता हूँ ताकि ये भी काफ़ी अच्छे तरीके से समझ में आना चाहिए।
ये। तो यहाँ पे देखते हैं ये पिन क्या है, इसकी ग्राउंड है, ग्राउंड है। यहाँ से हमारा पावर ऑन का सिग्नल यहाँ पे से आएगा जंपर के थ्रू, ये रेजिस्टेंस के थ्रू, रेजिस्टेंस के थ्रू देख सकते हैं एक रेजिस्टेंस ये लगी है, इसको ग्राउंड कर दिया है, कैपेसिटर ग्राउंड कर दिया है, और ये कहाँ आएगा, ट्रांजिस्टर की इस पिन पे। यहाँ पे देखते हैं इस पिन पर आएगा ये, जो कि गेट है, सोर्स हमारा ग्राउंड है, और जो यहाँ पे अगली पिन है वो हमारी ऑप्टोकपलर के साथ जुड़ी है, यानी ये ग्राउंड मेरा इसके साथ चले जाएगा, ये ग्राउंड मेरा इसके साथ चले जाएगा जैसे ही इसमें हमारा वोल्टेज आएगा। तो अब क्या होगा मेरा, यहाँ पे देख सकते हैं ये मेरा पॉजिटिव था, ये ये पॉजिटिव से एक पतला सा ट्रैक मेरा आ रहा है, ये यहाँ पे रेजिस्टेंस लग के यहाँ पे मेरे वोल्टेज रुके पड़े हैं, यहाँ पे वोल्टेज रुके पड़े हैं, और ग्राउंड इसे जैसे जैसे मिलेगा तो यहाँ का बल्ब ग्लो होगा, और वो क्या करेगा, बल्ब ग्लो होने के साथ साथ क्या करेगा, यहाँ पे देखना, ये मेरा एक ट्रांजिस्टर है जो कि आठ वोल्ट इन दोनों को भेजेगा, आठ वोल्ट भेजेगा, आठ से दस वोल्ट भेजेगा कि तुम दोनों भी ऑन हो जाओ। अब वो कैसे भेजेगा उसको भी देख लेते हैं हम, यहाँ पे देख सकते हैं ये मेरा पूरा एरिया ग्राउंड वाला है, ये देखते हैं मोटा वाला हिस्सा जो भी चौड़ा वाला है वो यहाँ पे क्या है, ग्राउंड है। तो जब इसमें भेजेगा, यहाँ पर को भेजेगा इस वाले पॉइंट पे, तो पहले हम समझते हैं कि इसके एक पिन पर हमारा आठ वोल्ट आना भी चाहिए, अठारह वोल्ट, सॉरी आठ वोल्ट, अठारह वोल्ट हमारा आना चाहिए। तो वो कहाँ से आएगा, ये ऑक्सिलरी से ही आएगा। यहाँ से देख सकते हैं एक यहाँ पे जंपर पड़ा हुआ है, ये यहाँ से हमारा डायोड पड़ा, ये डीसी बना, डीसी को फिल्टर करने के लिए कैपेसिटर लगा हुआ है, यानी इस वाली पिन पे, इस वाली पिन पे क्या होगा, हमारा अठारह वोल्ट आके रुके रहेगा, इस पिन पर अठारह वोल्ट आके रुके रहेगा। यहाँ पे देखते हैं सेंटर वाली पिन पे आके रुका हुआ है अठारह पॉइंट अठारह वोल्ट, और ये हमारी अठारह वोल्ट आउट करेगा। कब करेगा, ये पिन को देखना, ये हमारी कहाँ गई है, सीधे गई है ऑप्टो कपलर पर। यहाँ पे देख सकते हैं ऑप्टो कपलर पे ये गई हुई है ये वाली, और ये ऑप्टो कपलर पर गई हुई है। इस पे जो अठारह वोल्ट हमारा आया था उस वोल्टेज को क्या कर दिया, रेजिस्टेंस ने कम कर दिया। यहाँ पे कम करके यहाँ पर आके रुका है वो वोल्टेज, और यहाँ पे रुका हुआ है वोल्टेज। ये जैसे ही यहाँ पे हमारा ये ग्लो होगा, ये वोल्टेज यहाँ जाएगा, यहाँ से सीधे कहाँ जाएगा, इस पे, इस पे जाएगा तो ये क्या कर देगा, इस वाले वोल्टेज को इधर भेज देगा, इस, इस वाले सेक्शन में भेज देगा। और ये जो ट्रैक है मेरा कैपेसिटर लग के फिल्टर हो गया, यहाँ पे देख सकते हैं। और उसके बाद क्या है, यहाँ से यहाँ जाएगा ये, और ये ट्रैक कहाँ पे को जा रहा है वो भी मैं आपको दिखाता हूँ एक बार।
ये ये 18 वोल्ट कहाँ जाएगा, यहाँ से यहाँ, यहाँ से देख सकते हैं सीधा ट्रैक जा रहा है, ये ये यहाँ से गया, ये ट्रैक गया इधर, इधर से जंपर होके इस आईसी पे, यानी इस आईसी को ऑन करवा देगा ये 18 वोल्ट। ऑन करेगा तो ये सेक्शन हमारा ऑन हो जाएगा। और यही 18 वोल्ट यहाँ पे से देखना, ये यहाँ पे से आया और यहाँ पे से सीधा चला गया, ये यहाँ पे, यहाँ पे से हमारा इधर जंपर पड़ा और यहाँ से सीधे इस वाली आईसी पे चले गया। यानी ये हमारा क्या है, बूस्ट कॉइल है, पीएफसी कॉइल। तो ये कॉइल क्या करेगी, यहाँ पे ये कॉइल क्या करेगा, कॉइल डायोड और यहाँ पे का मॉसफेट क्या करेगा, इस पर स्विचिंग करना शुरू करेगा। स्विचिंग करेगा तो यहाँ पे के जो वोल्टेज थे वो क्या हो जाएंगे, बूस्ट हो जाएंगे, साढ़े तीन सौ से तीन सौ नब्बे के करीब बन जाएंगे। तीन सौ नब्बे बन जाएंगे तो यहाँ पे ये देख सकते हैं, ये यहाँ से इधर गया है, इधर से इधर चले जा करके ये, ये जो मॉसफेट लगे हैं दो, यहाँ पे स्विचिंग मॉसफेट है, यहाँ पे ऑन ऑफ करने वाले इन ट्रांसफार्मर की, ये देख सकते हैं प्राइमरी कॉइल को क्या करेंगे, स्विच करेंगे, 390 वोल्टेज पर स्विच करेंगे। जैसे ही 390 वोल्टेज पर स्विच करेंगे, आउटपुट पर हमारे 12 वोल्ट 24 वोल्ट क्या हो जाएंगे, जनरेट होने शुरू हो जाएंगे। तो आपको आशा करता हूँ कि काफ़ी समझ में आ रहा होगा ये सब। तो सबसे पहले क्या करा हमने, यहाँ पे से इसने स्विचिंग करी, इस ट्रांसफार्मर को छोटे वाले से 5 वोल्ट या 3.3 वोल्ट निकाला और फिर उसके बाद मेन बोर्ड पर गया वो वोल्टेज और वो वापस आया पावर ऑन करने के लिए। पावर ऑन जैसे ही करेंगे ये वोल्टेज यहाँ आएगा, इस वाले ऑप्टोकपलर को क्या करेगा, ग्लो करेगा। इस वाले ऑप्टोकपलर ग्लो करेगा तो इस वाले ऑप्टोकपलर का जो दूसरा छोर है उसमें से जो भी हमारा यहाँ से 18 वोल्ट था वो इस वाले ट्रांजिस्टर के थ्रू हमारा आगे बढ़ेगा। कहाँ बढ़ेगा, इस ट्रैक के थ्रू कहाँ बढ़ेगा, इस वाले पे, और इस ट्रैक के थ्रू कहाँ बढ़ेगा मेरा, इस वाले पे। तो ये दोनों एक ही साथ काम कर रहे हैं, ये, ये दोनों एक ही साथ काम कर रहे हैं। अगर ये काम नहीं करेगा तो यहाँ पे क्या होगा, हमारा वोल्टेज बूस्ट नहीं होगा, और ये काम कर रहा है वोल्टेज बूस्ट हो जाएगा तो हमारा ये अच्छे तरीके से काम करेगा। कई बार ऐसा हो सकता है कि वोल्टेज बूस्ट कर रहा है लेकिन यहाँ पे फिर भी वोल्टेज नहीं बन रहे हैं, तो आपका यहाँ पे का फॉल्ट हो सकता है, जो ये आईसी है यहाँ पे इसकी प्रॉब्लम हो सकती है। तो दोस्तों ये तो था मेरा ऑफ, ऑफ बोर्ड में। किसी टाइम मैं आपको ऑनलाइन बोर्ड में भी इसमें समझा दूंगा कि किस तरीके से हमारे वोल्टेज यहाँ पे ये वर्क करते हैं। तो दोस्तों वीडियो कैसी लगी कमेंट करके जरूर बताना। वीडियो चलते तो वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना। आशा करता हूँ कि काफ़ी कुछ आपको यहाँ पे समझ में आया होगा। बाकी मैं इस वाले का भी वीडियो का लिंक डिस्क्रिप्शन पर दे दूंगा, उसको जाके भी आप वॉच कर सकते हैं। तो इस वीडियो में इतना ही।